हेलो फ्रेंड्स, टुडे ये मैं अटेंशन एक्टिविटीज़ शेयर कर रही हूँ। मैंने ये दस अटेंशन एक्टिविटी ली है। Dot join, maze, sudoku, crossword, colour code, pattern, number pattern, double doodle, lazy eight and mandala. It's बहुत अच्छी है। आप अगर एक फ़ाइल इस टाइप से बना लो और बच्चे के अकॉर्डिंगली उसमें इसकी शीट्स डाल दो और एक एक शीट्स बच्चे को कहो कि धीरे धीरे करें। आप हर कोई पूछता रहता है कैसे अटेंशन बिल्ड करें, तो अटेंशन बिल्ड एक दिन में नहीं होती है, अटेंशन बिल्ड धीरे धीरे होती है। तो जैसे मैंने ये डॉट ज्वाइनिंग की, इसको एक शीट दे दी। आप अकॉर्डिंग टू योर चाइल्ड, अगर आप बच्चा छोटा है तो वन टू टेन, बच्चा बड़ा है तो वन टू थाउजेंड, आपने शीट दे दी एंड पेंसिल दे दी है, बच्चे को डॉट ज्वाइन करना बहुत ईजी है। A one two three, A B C D जो भी है, अब बच्चे को उसको अकॉर्डिंग टू डॉट ज्वाइन करना। तो आप देख रहे सकते हो कि इसमें बच्चे की अटेंशन बहुत अच्छी लगती है और इसमें बच्चे को बार बार ज़्यादा टोको मत, चुपचाप बैठे रहो। ये नेक्स्ट एक्टिविटी मेज है, जिसमें कि आपको एक कॉर्नर से बच्चे को लेके जाना है और ये देखना है कि ये कैप किसकी है। तो अगर बच्चा छोटा है तो ईजी मेज एक्टिविटी भी अवेलेबल है पिंटरेस्ट पे, गूगल पे, तो कोई भी आप अकॉर्डिंग टू अपने बच्चे के शीट्स निकाल लो और उसको दे दो। तो image is very good attention and focus activity. Next ही मैं सुडोकू एक्टिविटी करवा रही हूँ। ये डिपेंड करता है आपके बच्चे पे। ये सुडोकू करवा लो या कोई भी कट एंड पेस्ट एक्टिविटी करा दो कि आप सेम सेम कॉपी कट करना है या कुछ भी कट कॉपी पेस्ट करना है। ये मैंने फेविकॉल डाल के एक स्पंज में रख दिया, इसको बस यहाँ पे उस फेविकॉल पे अकॉर्डिंग टू सुडोकू करना है। ये क्रॉसवर्ड एक्टिविटी है। अगर बच्चा छोटा है या नहीं आता क्रॉसवर्ड तो आप सिंपल लिख सकते हो कि जो एनिमल है ना उसका नाम लिख दो, एलिफेंट के आगे एलिफेंट लिख दो, लायन के आगे लायन लिख दो। बच्चा बड़ा है अगर क्रॉसवर्ड कर सकता है तो क्रॉसवर्ड दे सकते हो। तो ये भी बहुत अच्छी अटेंशन एक्टिविटी है, रिटर्न अटेंशन एक्टिविटी है ये सारी। ये स्पेस कलर कोड है, जिसमें जैसे कि एस है तो ग्रीन लगाना, ए है तो ब्लू, टी है तो पर्पल। ये थोड़ा कोडिंग भी है इसमें, कोडिंग डिकोडिंग भी है। अगर बच्चा आपका छोटा है तो सिंपल लिख दो, ग्रीन में ग्रीन कलर करना है, ब्लू में ब्लू, येलो में येलो, पर्पल में पर्पल। अगर आपका बच्चा बड़ा है तो आप इसको कलर कोडिंग स्पेस बाय दे सकते हो। ये भी बहुत अच्छी अटेंशन एक्टिविटी है कि बच्चे को अपने आप देखना है कि ग्रीन कलर कहाँ करना है, ब्लू कलर कलर कहाँ करना है, येलो कलर कहाँ करना है। अगर आप बिगनिंग कर रहे हो कलर कोडिंग का तो डायरेक्ट लिखना ग्रीन ब्लू येलो ऐसे, और बच्चे को ग्रीन वाले जगह पे ग्रीन रीड करके वहाँ पे ग्रीन कलर फील करना है। तो बहुत अच्छी अटेंशन एक्टिविटी। ये पैटर्न है, पैटर्न आप सिंपल भी दे सकते हो स्टार्टिंग में, like triangle circle triangle circle then triangle then क्या आएगा circle, like this A B A B A है तो उसके बाद क्या आएगा बी। ये मैंने इसको सीक्वेंस नंबर पैटर्न दे रखा है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, टू फोर सिक्स एट टेन या काफ़ी थोड़ा मतलब इसमें स्किप काउंटिंग भी है। अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप सिंपल पैटर्न दे सकते हो, one two three four A B C D क ख ग के, तो this is called as a simple pattern. ठीक है, यहाँ पे मैंने डबल डूडल एक बना दिया और उसके हाथ में दो पेंसिलें पकड़ा दी, इसको पेंसिल से वो ट्रैक करना है। तो double doodle is very good brain gym activity and attention concentration activity. तो इस टाइप के आप ब्रेन जिम एक्टिविटी बच्चे के शुरुआत में थोड़ी हेल्प करना, फिर धीरे धीरे इंडिपेंडेंट दे देना। देखना राइट हैंड में बच्चा जो जो भी डोमिनेट हैंड है उससे बच्चा ज़्यादा अच्छा लिख करता है, और जो नॉन डोमिनेट हैंड है उससे बच्चे का उतना नहीं आता है, तो थोड़ा सा इसको it's okay. Lazy eight आप इस टाइप से पैटर्न बना के बच्चे को पेंसिल दे दो और कहो कि ट्वेंटी टाइम्स लेजी एट करो, इसके अंदर फिल करो, और एक इसी सीक्वेंस में, और आप काउंटिंग भी करो बच्चे के साथ साथ। तो ये भी ब्रेन जिम और अटेंशन एंड कंसंट्रेशन एक्टिविटी है जो कि बच्चे की फोकस बढ़ाता है। मेरे को काफ़ी पेरेंट्स पूछते हैं फोकस कैसे बढ़ाएं, तो ये सारी वही है। इसमें कलर मंडला है या कलर इनसाइड कह लो कि कोई भी आपने पिक्चर बना दी, जिस पिक्चर की ट्रायंगल है उसी को आपको कलर फिल करना है। तो ये भी बहुत अच्छे अटेंशन फोकस है कि बच्चा इनसाइड में कलर करेगा। तो इस टाइप की आप अटेंशन फोकस एक्टिविटी आप डेली आप बच्चे को कराओगे फाइल में मैनेज करके, तो हो डेफिनेटली बच्चे की फोकस अटेंशन बढ़ेगी। Thank you and subscribe my channel.